हलो स्ट्वेंट्स और इस वीडियो में बात करेंगे एक्सरसाइज 1.2 के सॉल्यूशन पे आफ चेप्टर 1 रियल नमबर आफ लास टेंट इन्टियर्टी मैट्स तो देखते हैं इस पहले कुशन में कहा है कि एक्सप्रेस इच नमबर आज प्रोडक्ट आफ इस प्राइम फ पॉस्ट करके कोशन खुद से सल्ट करके देखें उसके बाद उसको वरीफाई करने के लिए कि हमने सही किया है नहीं किया फिर वीडियो का आगे सॉल्यूशन पर प्रोड़ीट करें वीडियू को आगे प्ले करके देखें ओके इसके रावा एक बात और बता हौंगा तो मैं हर वीक स्टुडेंट को इसको कवर नहीं कर पाओंगा लेकिन अगर मैं आराम से पढ़ाता हूं तो जो स्मार्ट स्टूटेंट उनके लिए एक आप्शन है कि वह यूट्यूब के प्लेयर में एक गेर जैसा बटन होता है उसको जब आप क्लिक करेंगे तो प्लेबैक स्पीड करके को अप्शन होता है यह आपको हलांकि सबको पता होगा प्लेक स्पीड को आप 1.25 सेलेक करके देखें तो और इसके अलावा किसी स्टूडेंट को और फास्ट देखना है तो वो फास्ट उसलो कर सकते हैं तो मेरी नॉर्मल स्पीड है मैं इसी में पढ़ा रहा और यह कुशन है इसमें एक्सप्रेश इच नंबर इस प्रोडॉक्ट आफ इस प्राइम फेक्टर में अगर दिखाएंगे तो आपको क्या करना है बेसिकली यह कह कुछ नहीं रहा है इस बात में उसने लिगा कि आप इसका प्राइम फेक्टराइजिशन करो सबसे चोटे प्राइम से लेके और आपको बड़े प्राइम तक जाना है है इसके मान के चलो इसको पहले में लेक्राइठ यहाथ चला दिया होकता इस perception से छला दिया होता या फिर यहाप इस फोर बंजा तो क्या करता पीटा देको फोर नहीं ले सकतेख क्राइम नमबर नहीं है आपको 2 लेना पड़ेगा पहले 2 तू तू जा 4 उसके बाद 2 उन्जे 2 करना पड़ेगा तो 5 इंटू 7 इंटू 2 इंटू 2 करते और हमने आपको बताया था सबसे छोटा नमबर उसके बाद बड़ा उसके बाद बड़ा तो सब का अंसर फिर से मान आ जाता है तो यह वाली बात हमने आपका हला के इंटू आई थी ओके तो बस सारे कुशन में आपको ऐसी करना 156 कर देंगे तो फटा-फट कर दे रहे हैं आप अपनी कॉपी में गरो म यह आपकर देता हूं 236 298 एटीन अंड त्री वंजट रिवन जट री त्री त्री जटीन नाइन थर्टीन वंजट रटीन जटीन सो 156 इस इक विल्स टू तू स्क्वार इंटू 3 2 13 टेकर 3 825 करोगे तो 3825 को कर दो सबसे पहले आप तू से नहीं चल पाएगा और नमबर ह त्री से चला के दिखते हैं 3 3 3 2 6 3 7 जट 21 3 5 15 फिर 3 से चला के देखते हैं 3 4 12 3 2 6 3 5 15 अब भी 3 से चला के देख सकते हैं 3 3 4 जट नहीं चला वेटा 5 से चला के दिखते हैं तो 5, 8 जा 45, 5 जा 25, फिर आप इसको 5 से चला के देखो, अब 3 से कैसे चल पाएगा, अगर चलता हो तो पहले ही चल जाता है, तो 5 बंजा 5, 5, 7 जा 35, ठीक ना, 5 बंजा 5, 5, 7 जा 35, 17 खुद एक प्राइम नमबर है, तो 17 बंजा 17, तो 3 एक तू 5 को आप कैसे लिखेंगे, as the product of prime factors, 3 square, लिखो 3 दो बार है ना, ऐसे लिखोगे ना, 3 इंटो 3, इंटो 5, इंटो 5, इंटो 17, आंसर तो ये लिखोगे, तो 3 square इंटो 5, square इंटो 17, ठीक है, ओके, 5, तो ये तो हमने बचपन में करका यार, तो मेरे को कराने की जरूरत नहीं थी, बट स्टिल फिर भी कुछ स्टूरेंट्स के लिए मैंने करा दिया, 5, 1, 5, 0, 0, 1, ठीक है ना, उसके बाद, इस क्वाइट टफ की 1001 को निकालना, ठीक है, वन और नमबर है, 3 से चला के देखते है, 3, 3, 9, 3, 3, 9, 3, 3, 9, 3, 3, 9, 3, 3, 9, 3, 3, 9, and नहीं चल पाया, ठीक है, कोई बात नहीं, 7 से चला के बाद, 5 चल नहीं पाएगा, 7 से चला के देखते है, 7 बंज़ 7, ठीक है, 37, 4 जा, 28, and 7, 3 जा, 21, ठीक है, उसके बाद, 143, देखते हैं चला के, तो, 7 से नहीं चल रहा है, एना, 7 के बाद, 11 से भी नहीं चलेगा, ठीक है, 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 प्राइम नंबर है तो यह वाला प्राइम फेक्टराइजेशन थोड़ा सा अच्छा था इसमें सारे नंबर्स ऐसे थे जिनको करके देखना पड़ता है जनरली हमारे पास यह जो टू थ्री फाइफ वाले होते हैं तो हम कर देते हैं तो इस तरह का सब्सक्राइब जा इवाला अच्छा कुछन है ना यह आप से एक्जाम दो पूच्छा जा सकता है लामन इवाइड करके दिखते ना आपको तो आपको सीधा सब्ट्रेक करके भी दिखा पाऊंगा जा आपको नहीं चल पाईगा ओके तो अपके सामने सारे नंबर चला करें थे तरीक है 65 14 में से पांच के नो 13 7 919 अगेन नहीं चल पाएगा 13 से ठीक है 13 के बाद अगला प्राइम नमबर 17 ठीक है 17 से चला के देखते हैं आपको टेबल साने चीह है 17 4 जा 68 ठीक ना 6 2 73 जा 51 जो 119 एंट 17 7 जा 119 ठीक ना तो यह साफ साफ कट गया है ठीक ना तो 17 से चल जागा अब अगेन आपको देखो अफ टू 17 तो कोई नमबर चल नहीं पाया था तो आगेस ट्राइक करके भी कोई फायदा नहीं है ठीक है और 17 भी नहीं चलेगा क्यूंकि अब डेफिनेटली निटो रिमेंडर इस्वरी यह एक क्वेस्टेंट है है ना तो 17 से चला के देख सकते है फिरिया हम अगेन ठीक है तो देखते हैं 17 तूझ धर 34 ठीक है और तेरह में से चारिक है नौ ओविस्टीन से चलना नहीं था सेवंटीन से इसलिए नहीं चलना होता कि अगर वो चलना होता तो वो पहले ही बड़ा नंबर दे देता 17 से बड़ा स्टार्ट करेंगे तो 19 से स्टर्ट करके देख सकते है, वना, स्टाइमन क्या है, यह नियुक्त अपना प्राइमन अपना, मैं यह तूर्टी एट, फइसरोअ थार्टी एट गया, फाइफ ना, फइस ना, इसमें सारे ही नमबर बढ़े थे, तो सोचो एक प्राइम फेक्टराइजेशन आपको एक्जाम में कुछ ऐसा पूछ लें जिसका नमबर लेट से कोई X नमबर का प्राइम फेक्टराइजेशन पूछ लें जो 23 इंटू 29 इंटू 31 इसका कुछ ऐसा पूछ लें तो इसका मतलब आपको करके देखना पड़ेगा ठीक ना तभी आपके पास आएगा तो यह थोड़ा टाइम कंजी में होगा तो इसलिए जितने भी questions है आपके पास extra book में करके देखें और यह और कोई तरीका नहीं है उसका ठीकना practice makes a man perfect चलते बेटा second question before that please pause the video to note it down अब यह question है उसमें कहते हैं second question में कि यह कुछ तो यह प्रूव कर देंगे हम दिखा देंगे सबसे पहले तो यह निकाल लेते हैं दोनों नुम्बर का पहले प्राइम factorization करते हैं तो 26 इसका कितना होगा 13 और 13 बंज़ 13 ठीक है 91 का करेंगे तो यह कितना आपको बताया था introduction में भी की LCM पर है HCF लिकले था ठीक है HCF के आओ तो हाँएस्ट कमन फेक्तर एक इफेक्टर कमन यह है यह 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 स्टेक थेकन तो यह यहां पे तो दोनों कीपवर यह स्टेक्वल थी तो ओ एक पावर ही ले यह है लें है 13 स्क्वाइर होता है यहां पर तो हम लोग क्या करते है common factor क्या least power लेते हैं यानिकी 13 लेते सरफ तो यह common factor हो गया इसका least power 13 यानिकी 13 का पावर एक कम पावर है ना उसको लेते हैं यह से पात है आप से discuss करी थी कहा पर introduction में ठीक है तो यह बते फिर से repeat करने के जुरूत नहीं है तो मेरी कोशिश ही रहती है कि कुछ छुटे ना क्योंकि हम NCRT करते हैं तो NCRT कम चकम इस तरीके से कर लेगी किसी भी किताब का क्योशन आप से पूछा जाए आप बता दो LCM LCM क्या होता है LCM होता है बिटा कि highest power of common factor product of highest power of common factors with remaining factors with remaining uncommon factors तो जो common factor है उसकी तो highest power लेनी है तो यहां तो एक ही से equal power 13 बाकी बच्चे बें चितने factors है वो सब तो यह HCF होगे LCM होगे वेरिफाई करेंगे हमें verify क्या करना है HCF into LCM is equals to 26 into 91 हमें product of two numbers LCM into HCF equal to product of two numbers हमें शो करना है product of two numbers HCF into LCM तो यह देखें कितना होगे 13 into 14 13 into 14 तो कितना हो जाएगा 140 और प्लस 42 तो 182 ठीक है चलो आपको चेक कर आई देता हूं तो 26 into 91 ठीक है इतना हो जाएगा 6 6 9 54 2 1 2 2 9 18 6 2 3 6 6 राइट-इंड साइड कितना यह बटा 2366 आ गया लेफ्ट-इंड साइड देखेंगे 13 into 182 ठीक ना शू कितना हो जागा दरक्तर इनगर दिखेंगे अनर्टर इनगर दिखेंगे तो थेंड थेंड फोने शिक्स करी तो थेंड एट थेंड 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 ताइम्स टाइम्स 106 6 यह और एंपिर हांगे अधिक आगई ही रहे ठाल नहीं आखेक़ हां सुनों नंबर का प्रोड़क्ट यह विए विए 2366 आ गई थी और फिर हम लोग बाद में कहतेंगे कि हैंस लहसे इकुल टो रहसे हैंस वेरिफाइट है ना लहसे इकुल टो रहसे हैंस वेरिफाइट ठीक है ओके ठीक है तो ऐसे करना पूरशन तो बच्छे वे दो क्वेशन रहा देता हूं अपको हला कि मैं कुछ पहले चुड़वा देता था था पट चुछ फूरेंस ऐसे होता है जो एक क्वेशन से समझ पाते तो फूर दोस चूरेंट्स मैं यह रिमेंटिंग कुश्ट भी सॉल कर देता हूना तो फाइव और टेन का देखते हैं टू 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 प्राइम फेक्ट राइजिशन टू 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 ट्रींटू टू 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 तू टू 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 अपने आप में ही क्या है एक प्राइम नमबर है तो 2 इंटो 2 इंटो 23 स्विट आप यहां पर हम लोग लिख रहे हैं HCF इसे करते थे बच्छपन में HCF तो common factors कौन कौन से हैं सिर्फ एक ही common factor है जैक करो और को common factor नहीं है तो सिर्फ 2 लिखेंगे LCM की घरम बात करें LCM में का लिखते हैं common factor है उसको एक बार और जो नहीं common factor नहीं है उन सब की multiplication फिर से करेंगे तो यह काफी बड़ा multiplication हो जाएगा ठीक ना ओके तो हमें क्या शोगरना है हमें शोगरना है LCM into HCF किसके equal करना है product of two numbers तो product of two numbers कितना है 510 into 92 तो पीटा यह क्या है अपना यह LHS है ठीक है यह रहाच चेकर ओना इस statement में यह लहाच जाए तो हमें एले जसकी वाल्यों निकालनी है यानिक सब्सक्राइब करेंगे तो कितना है यह रहाच जाए तो यह ती नमर मुल्टिप्लाइब करेंगे रहाच में सिर्फ हम लोग 510 95 to 45 so it's 02 कल्कुलेशन आप जरूर करके देख रहे हैं ठीक है इस वीडियो में टाइम बचाने के लिए कर सकता था बढ़ उतना ही प्रैसर मेरे पर भी है कि यह मुझे जल्दी करना है सही करना है क्योंकि बच्चे देख रहे हैं उतना ही प्रैसर आप लोगों पे भी एक्जाम के टाइम में रहेगा तो इसलिए क्याल करके देख हैं है सबस्चAC वाइना अर्च मौनीन से छोन्टि अच्छाम के आण सब्सक्राइब आश्याग इन वार। दिख के लिए फिरफ रहे फिरटे के ल dw fulfilled भूज़ा 6, 2,0, 0, 2,0, 0, 2,0, 0, 2,0, 0, 2,9, 6, 4, 6, 9, 2,0, ठीक है, तो दोनों एक को लागे बटा, तो आपको क्या बोलना है, लह को लूज इक्वल टूरह एच्छ एन्हेंस, वेरिफाइट, एक तो यह जो रिलेशन उपर दिया हुआता यह आप बता देंगे, टीक स्व तो यह वाला कोशन आप खुजछे करेंगे सूँ याटी उस फ्रमुला चाहँ तो करते हैं क्थे निच्सक्वांट आण युट देखते हैं हैं कि न थार्ड है तो थार्डLo id चुट करने वालें थे लिए उसके बाद THE REST OF THE तो पार्ट्स आप खुद करो गे बहुत ध्यान से देखें गे किरा फइंद आल समने से प्लाइंग इजब अप्लाइं प्लीघ टीक थे ना तो लेट तो लेट से छेवंटीन तवाला पार्टने थे वाला फिदा यह एक फाइदा निक रॉट्ट में फाइदा निया चला काम तो 3, 7 जब 21, 7 वंजब 7, so factors देखोगे गर इनके तो 2 x 2 x 3, 15 का देखोगे तो 3 x 5, और 21 का अगर देखोगे तो factors क्या है? 3 x 7, तेकर न? ओके सो अगर हम HCF की बात करें सो HCF क्या होगा तीनों में common क्या है त्री और कुछ common है नहीं है LCM की बात करेंगे जो common है उसको एक बार लिखेंगे जितने भी uncommon है उनको सबको लिख देंगे की किब लिखेंगे सो HCM हो कि यहां पर साफ साफ 2nd पार्ट की बात कर रहा हूं हूं से की कि हांसे देखेंगा 2nd पार्ट में कि सेवन्टीन खुद में एक प्राइम नमबर इसकेश्क नहीं हो सकते ठेक है उस सेवन्टीन का प्राइम एक टाइम रहेगा 23 एक खुद में प्राइम नमबर इसका प्राइम एक्रेशन नहीं हो सकते हैं फ्रडर 29 खुद एक प्राइम नमबर है इसका फॉर्ड फिक ट्रैशन नहीं हो सकता है HCF इनका 1 होगा सुनो जब दो नंबर में कॉमन कुछ भी ना हो तो फिर कॉमन क्या होता है वन होता है सब्सक्राइब होगा 17 इंटू 23 इंटू 29 ठीक है तो इसले सेगें पार्ट करना जरूरी था था थार्ड भी देख लेते हैं जब कर ली लिया सो यह फेक्टर करेंगे का दिधू 24 Britt ओü 24追 चा 4 जो टू बनार टू इंट ओ इंट तो नाइन का करेंगे टिए dy, there, so 9 deeper 3 3 च्टीक है तो नान और कुल त्री इंटू three ठीक कै eneiki 25 का जो 25 डूल bissह 25 बनार जो 25 इनटे 5 ठीक है HCF common कुछ है जब कुछ भी common ना हो HCF 1 होता है LCM क्या होगा जब कुछ common नहीं है तो सब की multiply कर दो 2 x 2 x 2 x 3 x 3 कुछ common ही नहीं 5 x 5 सब्सक्राइब क्योंकि LCM लिखते हैं हम लोग common वाला सिर्फ एक बार लिखते हैं बाकी तो सारे factors की multiplication लिखते हैं common कुछ ही नहीं है तो इसलिए सारे factors की multiplication लिखते हैं ओके तो देखते हैं स्कूशन नबर 4 बिफोर एट प्लीज पॉस्ट वीडियो तो नोट अब सब्सक्राइब क्यों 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 निकालने के लिए हम सीथा रूल लगाएंगे क्या HCF of two numbers into LCM of two numbers अना A B अगर कोई दो नमबर है उनका HCF into LCM क्या होगा उन नमबर की प्रोड़क के इकवल होगा तो अब इसका मतलब अगर इस पर लगाएं तो साफ-साफ क्या दिखेगा कि भाया HCF of 306 और 657 into LCM of 306 and 657 will be equal to number क्या है 306 है और 657 इनकी प्रोड़क के एकवल है ठीक है क्योंकि question में यह given है क्या given है कि HCF जो है वो given है 9 है ठीक ना इस solution लिए हम ठीक है question में यह given है तो यह value हम लोग पूट करिंगे उपर तो 9 into LCM of 306 and 657 will be equal to 306 into 657 एक ना 9 इंचला जाएगा डिवाइड में so it will be like this ठीक है करके देखते है कितना जाएगा देखें हापे डिरेक कर रहे क्या 9763 9327 to 306 and 73 क्या आप मल्टिप्लाइग कर सकते हो तो कितना जाएगा 3618 339 760 427 321 राइट 832 2223 38 2223 38 ठेक है एवर प्रडुक्त चेक करना चाहोगे तो शेक कर सकते हो इच्छा एट्स करेक्ट बिलकुछ सही होगा ओगे तो बढ़ते नेक्स कुशन प्रेशन देखते हैं फिफ्फ्त कुशन विफ्त कुशन बिफ्त प्रीस पॉज़वी तो नोड़ दो अब श्रें देखते हैं कुशन नबर फाइफ क्यादा चेक वेदर शिक्स पावर एंड केंड विफ्त डिजिट जीरो फॉर एनी नेच्ट नमबर एन तो ऐसा कुशन हम इंट्रोक्शन में कर चुके हैं हमने आपको बताया था मापे फॉर पावर एंड का केस लेके कि कि किसी भी एन न जीरो चाहिए एक एंड डिजिट जीरो चाहिए तो हमने क्या आगा आता कि टू और फाइफ का पेर चाहिए होगा दो एन डिजिट जीरो चाहिए हैं किसी भी नमबर में तो आपको टू और फाइफ का दो पेर चाहिए होंगे थ्री N digits 0 चाहिए तो आपको 2 और 5 के 3 पेर चाहिए है ना तो यानि कि जतनी N digits 0 चाहिए होती है उतने आपको 2 और 5 के पेर चाहिए होता है थे लोगे तो अगर एक जीरो है तो इसमें आपको टूर फाइफ के दो पेर मिलेंगे तो यानिकी अगर एंड डिजिट जीरो चाहिए तो इसका मदब टूर फाइफ का एक प्यार तो मिलना पड़ेगा वाट अगर हमने आपके तो हमें टूर फाइफ का पेर ही नहीं मिला ओना है ना हो आझ वी दूनोड था चाहिए ना तो इंटो फाइफ और फैफ और वे छंसे है विज्क शी दो नोट है तो इन फाइफ तो इन फाइफ दो फैड तो बोड़े एफ प्र अ प्रेंट खेंट आफ इंट जीरो व we cannot have n digit 0 वाई सुनो ना एक बास सुनो यहां उपर n होने से होता क्या है एन होने से क्या होगा टू पावर n इंटो थ्री पावर n अभी कभी तुब जिन्दगी में मिल सकता है क्या 5 नहीं मिल सकता तो यानि कि 5 नहीं है है we do not have 25 both as factors we cannot have n digit 0 symbol answer लिखेंगे इस वापको ठीक है तो कहीं बार यह समझ में नहीं आता बच्छों को कि सर क्या हम यह कर सकते हैं तो इंटो 3 पावर n 2 पावर n 2 इंटो 3 तो लाफ एक्स्पोनेंट्स आपको सिखाया था क्लास 9th में आ तो वीडियो आप एक बार से फिर से लेना देर्फेंट्स आग्ले को चेया पेशनलुन पेशनल्य तो अगले को च essent में ज चलते हैं अ ओ릴 स्जीन पेशनल्राओं प्रीज़ेट्वमिट्र इंटो आप लेए नंबर्स हो ह्य कि एक से बड़े वो नंबर यह जो प्राइम नहीं नहीं जो नहीं है टिक है हुआ की एक से अन्वर ची कि यह सरा पहचानने के लिए आपको पताया है था उस टाइम अन्विस्ट है ले पनाट वैंद और था नमबर्स था प्राइब are which which is other numbers which are product of some numbers other than one in itself other than one and itself which can be written as product of some numbers other than one in itself QUESTION OF NUMBERS सकते हैं मैंने का 1 नहीं लेना है और वो जो नमबर भी नहीं लेना है तो यहां पर क्या हो क्या हो किया? 1 and number itself आगे न इसे नहीं लेना है इसके अलावा हमें कि नहीं दो number का product show करना है तो 3 को क्यों कि हम products of some numbers नहीं नहीं शो कर सकते इसलिए वो प्राइम है ऐसे समझो इसके लावा और भी बाते बताता हूं composite numbers तो composite numbers हमने बताया कि those numbers which can be written as product of some numbers other than one itself इसके अलावा numbers greater than one whose are those are number greater than one then one and are not prime ये भी एक definition है composite number की है ना are called composite numbers ठीके ना इसके अलावा और कोई definition बता हूं इसके अलावा composite numbers वो होते हैं जो one और उसके अलावा किसी और number से divide हो जाएं तो composite numbers की definition ओर लिखेंगे composite numbers are divisible by and are the numbers are the number composite numbers other numbers that are divisible by divisible by any other number by any number of are divisible by some numbers other than one in itself the one or number को छोड़के किसी और number से वो डिवाइड हो जाता है जैसा for example four one or four को छोड़के टू से डिवाइड हो सकता है but three one or three से ही डिवाइड होगा इसके लावा किसी से डिवाइड ही नहीं हो सकता तो यह सब composite number की definition है ओके यह आभे देखते हैं यह तो आपको सम्झाने के लिए बता है तो बोर्ड मास है ना आपने एक फॉर्मला पढ़ा होगा बोर्ड मास का आपको सिखाते थे तो यहां पर सबसे पहले मल्टिप्लिकेशन होगा और तब एडिशन होगा ठेक है सो यहां पर देखते हैं 11 x 7 that is 77 7 x 11 x 13 कितना हो जाएगा 77 77 x 13 plus 13 कुछ बच्चे क्या करेंगे यहां पर 13 जो है वो एड कर देंगे सबसे पहले है ठीक ना एड नहीं करना आपको है यह गलाथ हो जाएगा कुछ ना पहले बोर्टमास में क्या करते हैं पहले मल्टिप्लिकेशन करते हैं तब एडिशन करते हैं तो 77 x 13 13 791 913 791 और 900 1001 1001 अब 13 अब 13 एड करो तो क्या कहेंगे इड देज 1014 है ना तीन और एक चार 1014 ना अब क्यूकि यह नंबर 1014 है ना तो इस नंबर इस इकोल तो 1014 7 x 11 x 13 प्लस 13 it is equal to 1014 it is divisible by अगर आप इसका factorization करो 25.10 ठीक ना और 02714 ठीक है उसके बाद आगे मुझे पता नहीं यह divisible होगा के नहीं होगा हम चेक कर सकते हैं तो इसके बाद यह 13 से दो बार चल जाएगा ठीक है ठीक है तो यह हो जाएगा 1014 जो है वो 2 x 3 x 13 x 13 तो क्योंकि क्योंकि आप इस नंबर को product of some number other than one in itself देखो यह नंबर एक हजार चौदा है था ना तो हमने एक को नहीं लिया एक हजार चौदा को नहीं लिया दोनों को नहीं लिया फिर भी हम कुछ नंबर की products में इस नंबर को शो कर पा रहे हैं सो वाट-वी कैन से कि this is composite यह जोंबर है this number is a composite number ठीक नहीं टो है ना तो यह डिवेजिय बियज वियत प्राइम नहीं है यह prime नहीं है, इसके factors हो सकते हैं, तो prime कैसे हुआ है, तो इसका वंदर यह क्या होगा, एक से बड़ा है, prime नहीं है, तो composite होगा, तो hence we can say, 7 x 11 x 13, ठीके न, plus 13, which is equal to 1014, is a composite number, reason बता देंगे, because, we can, because, why, we can show 1014 as product of, product of, 2, 3, 13 and 13, ठीक है, ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं, सेम इसका second part है, second part में भी हम क्या करेंगे, वहीं काम करेंगे, जो हमने इधर किया है, है न, 7 x 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1, प्लस 5, तो पहले अड़ निकर देना, पहले पूरा मल्टिक्लिक्लिक्लिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टि ऐसे कर लेते हैं ना ओ फोर्टी टू और वन ट्वंटी है ना तो जीनों तो यहां पर लिख लो सिर्फ वारा की मुल्टिप्लाइब करो तो बाराद उने चौबेस चार बाराद चौकर तालिस और दो फचास फाइव जीरो फोर जीरो यह प्रोडक्ट आई है यह वाली ठेक ह होके अ ऐगे प्लस 5 करना दो 5045 अब सिम्बली यारे काफ तो 504 35 को फेक्टराइब करेंगे 5045 कोम ठीक है 5045 फेक्टराइब करना 5 n the 5-1009 ठीक है ऑक 11 εолж, 09 ठीक है तो इसार नमबर कभी देखने में आया नहीं है प्रोड़क्ट फिस एनी नमबर बाट फिर भी यू कन ट्राइ एना फोर सम नमबर्स सो अगर आपको नहीं भी हो पाराया फर्दर तो टेंशन एनिक जरो तो नहीं आप ऐसा लिख सकते हैं कि क्लियर ली क्लियर ली कंपॉजिट नमबर बताने के तीन डेफिनेशन बताए ना क्लियर ली 505 5045 इस डिविजिबल बाइ डिविजिबल बाइ फाइफ पाथ से तो डिविजिबल है और अगर वो नमबर कोई भी नमबर कोई भी नमबर वन एन इट्सेल्फ यानि की एक और 5045 के अलावा अगर वो किसी भी नमबर से डिविजिबल है तो इसका मतलब वो पॉम्पोसिट है सो हम कहेंगे के क्लियरली 4045 इस डिविजिबल बाइ फाइफ है ना विच इस अधर दैन विच इस अधर दैन वन एंड इट्सेल्फ सो 5045 और 7654321 प्लस फाइफ इस अधर नमबर तो अगर नहीं हो रहा हो सकता है कि आगे पूर प्राइम नमबर आ जाए तो फेक्टराइजिशन नहीं हो पारा विच बाइब नमबर तो बड़ा नमबर भी हो सकता है ना तो अगर नहीं होना तो फास्जाओ गें तो ऐसे केसमे लिख दो कि यह वन और अपने अलावा किसी भी नमबर से गडिविजी वाले तो इस एक पॉपोजिट नमबर नहीं टेक है इस से कॉम पोजिट नमबर ओके सेवंथ क्वेशन करते हैं बिफॉर थे प्लीज पॉसर वीडियों नोड़ी टाउं पॉपोजिट नेखते हैं बहुत बढ़ा क्वेशन है कि देर इस सर्कुलर पाथ अराउंड ऑस पोज़िए तो एक सर्कुलर पाथ है बहुत प्यार से समझेंगे इस कुछन को वैसे स्कुछन में कुछ नहीं है मैं सॉल्ट तो एक मिनट में कर दूँगा पर समझाने के ल तो सोनिया ड्राइव कर रही है लेट से कुछ मोटर पाइक से साइकल से किसी चीज़ से भी तो सोनिया सोनिया को हमने क्रॉस से शो किया क्रॉस से यहां पर सोनिया खड़ी है और सोनिया एक राउंड लगाने में अठारा मिनट लगा देती है तो सोनिया इस बात को ध्यान हैं कि Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field के था कि सब्सक्राइब कर रहा है वो बारा मिनट लगाता है तो रवी 10-minute per round और रवी जो है वह रहा है थोड़ा फास्त है वो 12 लगा देता है एक राउंड ते और के वारा मिनट्स टिक किना और को यह व्योंड ने थूण ने बहुत से ब समक्राइब कर द से चार्ट किया और गो लिए लिक रहटे मिद्द दियंगे लिए after how many minutes will they meet again at the starting point कितने मिनट बाद वो वापस यही starting point यहाँ पे मिलेंगे यह तो बहुत खतरना कुछन पुछ लिया भाई या रवी तेज भाग रहा है तो रवी आगे निकल गया सोन्य पीछे रह गई तो कैसे मिलेंगे एक बार वो कह रहां after how many minutes will they meet again at the starting point starting point पे फिर से कम मिलेंगे पता नहीं सर्फ दोड़ते रहेंगे दोड़ते रहेंगे कभी तो मिली जाएंगे इसका mathematical जवाब है मान के चलो मान के चलो कि starting point में मिलना नहीं starting point पे और starting point में मिलना तो इस round complete हो चुका हुआ तो मान के चलो जोनिया ने सोनिया मीट्स रवी आफ्टर क्कुष्ट एक्सरां शौन्या को एक्सरांद लगाने पड़े रवी से फिर स्टार्टिंग पॉट में मिलने के लिए तो कितना मिनट वे टाइम टेकन बाई सोनिया कि टाइम टेकन बाई सूनिया कितना हो गया 18 into X ठीक है अब रवी जो है क्योंकि फॉस्त था तो रवी ने ज्यादा चक्क्र लगा लिए जितने में सॉनिया ने एक्स रांड लगा लगा लिए तो रवी मीट्स सॉनिया क्योंकि रवी बारा मिनिट में चक्क्र लगा देता तो रवी मीट सोन्या आफ्टर वाई रांट्स दोनों डिफरेंट नंबर ओफ रांट्स लगाएंगे तो टाइम टेकन बाई रवी ताइम टेकन बाई रवी एक बात तो साफ है कि यह जो 18X है बहुत ध्यान से देखेंगे कि यह जो 18 इंटु एक्स है और 12 इंटु वाई है यह एक्वल होगा क्योंकि जितने मिनट बाद रवी सोन्या से मिलेगी सोन्या भी तो रवी से उतने मिनट बाद ही मिलेगा ठीक ना तो यह दोनों एक्वल होगे अब बहुत ध्यान से देखना यह equal है तो क्या निकाल रहा हूँ मैं यानि कि यहाँ पे जो भी आएगा number वो 12 का multiple है 12 में y से गुणा करके आया है तो 12 का multiple है और क्योंकि जो number आ रहा है वो 18 का भी multiple है तो यानि कि 18 और 12 के दोनों के multiple होने चाहिए यानि कि 18 और 12 का common multiple होना चाहिए ठीक है common multiple होना चाहिए और चूकि वो जल्दी मिलना चाहते हैं मिलेंगे तो वो कहीं बार लेकिन वो उतना बार सोड़ी कुछ नहीं के रहा after how many minutes will they meet again अगली बार कम मिलेंगे अगली बार यानि कि हमें कम से कम समय बताना है यानि कि least समय बताना है तो least common multiple इसका मतलब क्या है कि हमें 18 और 12 का least common multiple निकाला है और बच्चो least common multiple ही तो LCM होता है तो यानि कि हमें 18 और 12 का LCM चाहिए ये सिर्फ उन बच्चों के लिए था जो question समझना चाहते हैं बाकी तो इस question में कुछ था ही नहीं मैं इतनी बगवास करता ही ना आते बताते हैं तो अठारा और बारा का LCM निकाल दो भाई ठीक ना तो अठारा और बारा का LCM निकालेंगे So 18 is equal to what? It is 2 into 3 into 3 and 12 का कितना हो जाएगा? It is 2 into 3 2 into 2 into 3 So common factors कौन-कौन से हैं? उनको एक ही बार लिखेंगे ठीक है? LCM of 18 and 12 निकालने के लिए Common factors को एक ही बार ठीक है? और बच्चेवे factors को सबको लिख देंगे So 2, 3 जा 6, 2 जा 12, 3 जा 36. So 36 will be your answer. तो चलते हैं student next exercise that is 1.3 के introduction पे Before that, please pause the video to note it down.